तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी शुरू करूँ उससे पहले कल जब मैंने कहानी सुनाई तो कई लोगों का सवाल था कि दिल्ली में इतनी बड़ी घटना हो गई, एक बेचारी लड़की को इस तरह से चाकुओं से गोद के मारा गया और इतनी बड़ी घटना को छोड़ के आप कोई और कहानी सुना रहे हैं, आपसे ये उम्मीद नहीं थी, आपको इस कहानी को सुनाना चाहिए था। तो सही बात है, कायदे से वो कहानी मुझे सुनानी चाहिए थी, लेकिन उसमें कई ऐसे फैक्टर्स थे जिस वजह से मैंने कहानी नहीं सुनाई और शायद ये फैक्टर अभी तक किसी ने कवर भी नहीं किया और जब तक वो फैक्टर क्लियर नहीं हो जाते तब तक मैं कहानी नहीं सुनाऊंगा उसके बारे में। उसमें से दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो आपको अभी आज बता दे रहा हूँ, हो सकता है एक दो दिन में आपके सामने ये चीज़ें आएँ। पहला, जैसे ये घटना निकल के सामने आई तो फिर जैसे जो भी लोग कहानियाँ सुनाते हैं जिनका काम होता है कि चीज़ों को खोद खोद के आपके सामने लाना, तो चाहे वो मैं हूँ, चाहे कोई बहुत बड़ा क्रिएटर हो, चाहे बहुत छोटा हो मेरे जैसा, तो फिर हम लोग क्या करते हैं कि चाहे पुलिस वाले जो भी बोलें, चाहे न्यूज़पेपर में जो भी आ जाए, न्यूज़ में चाहे जो चीज़ें आ जाएँ, लेकिन हम लोग अपनी तरफ से एक बार क्रॉस चेक ज़रूर करते हैं। तो कल जब ये कहानी निकल के सामने आई तो मैं भी अब इस घटना के पीछे पड़ा, इसके बारे में पता करने लगा, तो फिर पता चला कि इन दोनों की दोस्ती थी। अब ये चीज़ें जैसे ही निकल के सामने आई तो फिर दिमाग में आया कि सोशल मीडिया पे तो ऐड ज़रूर होंगे ये दोनों लोग, और यहीं से फिर दिमाग घूमा और यहीं से कवायद फिर शुरू हुई कि जो साहिल है उसका इंस्टाग्राम अकाउंट क्या है। अच्छा, किस्मत ने साथ दिया, इंस्टाग्राम अकाउंट मिल गया। अब फ़ोटो वगैरह देखी तो सारी चीज़ें नॉर्मल थी, फॉलोइंग फॉलोअर भी एकदम नॉर्मल थे जैसे हम लोगों के होते हैं। लेकिन जैसे ही हाईलाइट चेक कर रहा था तो हाईलाइट में एक ऐसी पोस्ट थी जिसको लेके एक तरह से दिमाग घूम गया। दरअसल इस पोस्ट में जो साहिल था बाकायदा रुद्राक्ष, और हो सकता है कि रुद्राक्ष उसने ऐसे ही पहनने के लिए ले लिया हो, लेकिन रुद्राक्ष के नीचे बाकायदा त्रिशूल और भगवान शंकर की आकृति थी, यानी देखने में ही लग रहा था कि ये जो माला है भगवान शंकर को समर्पित है। इसके बाद बैकग्राउंड में जो गाना लगा था, यानी एडिटिंग करके जो रील बनाई गई थी, उस रील में भगवान शंकर का ही गाना था। तो जैसे ही ये चीज़ें निकल के सामने आई तो फिर यहाँ से तो दो ही बातें क्लियर है, या तो साहिल बहुत ज़्यादा सेकुलर था कि वो भगवान और अल्लाह में फ़र्क नहीं जानता था, और या तो फिर ये मामला कुछ और ही है। अच्छा, ये चीज़ें तो एक तरफ हो गई, उधर जब उस लड़की की आईडी पता की तो तथाकथित रूप से एक आईडी जो निकल के सामने आई, उस आईडी पे लगभग एक साल से लगातार पोस्ट हो रही हैं, कुछ रील्स बन रही हैं, कुछ और फोटोज़ उसमें अपलोड हो रही हैं। अब ये चीज़ें हो रही थी तो यहाँ तक तो चीज़ें नॉर्मल थी, जैसे हर लड़की करती है वैसे ये लड़की साक्षी भी कर रही थी। लेकिन इसके बाद जब कल ये सारी चीज़ें हो गई, उसके बाद भी लगातार उस आईडी से पोस्ट हो रही, और इस पोस्ट में एक लड़का है जो कह रहा है कि मैं साक्षी का भाई हूँ, और कभी वो कहता है कि पाँच सौ रुपये भेज दो, कभी वो कहता है कि कुछ और मदद कर दो, फॉलो कर दो।
अब लड़का छोटा है तो फिर ये लगता है कि हो सकता है कि बच्चा है, ना समझ है। लेकिन इसी के साथ एक चीज़ और हुई, उस आईडी की जितनी हाईलाइट्स थी, यानी जो फ़ोटोज़ कल तक थी जो मैंने खुद देखी थी, वो फ़ोटो आज अचानक से अब डिलीट हो गई। यानी वो जो भी आईडी चला रहा है उस आईडी के साथ बाकायदा छेड़छाड़ कर रहा। तो बहुत संभव है कि अगर कुछ साहिल और साक्षी की चैट हुई होगी तो जाने अनजाने में चाहे जो भी है उस चैट से भी छेड़खानी कर रहा होगा। तो कई ऐसे फैक्ट्स थे जो अभी निकल के सामने नहीं आए। और ये चीज़ें जैसे वो शंकर भगवान के गाने वाला मामला, कहीं ये लफ्ज़ जिहाद का तो एंगल नहीं था या फिर कुछ और बात थी। तो ये चीज़ें अब जब तक क्लियर नहीं होती तब तक ये कहानी सुनाना, अधूरा ज्ञान देना कहीं ना कहीं गलत होगा। इसीलिए मैं अब इस कहानी को अभी तक छू नहीं रहा हूँ, बस इस उम्मीद में कि निकल के चीज़ें सामने आ जाएँ तभी जाके सुनाऊँ और एक ही वीडियो बनाऊँ, बार बार ना बनाऊँ, लेकिन वो वीडियो पूरी डिटेल के साथ हो। तो इसी वजह से मैंने कहानी नहीं सुनाई। अब आते हैं आज की कहानी का रुख करते हैं। और आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जो शायद हमारे बड़े बुज़ुर्ग हों चाहे हमारे अपने हों, कहते हैं कि नशा नहीं करना चाहिए। तो फिर हम लोग के दिमाग में आता है कि क्यों नहीं करना चाहिए। अब जवाब तो हमको पता है, लेकिन नशा करने से क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं। आज की कहानी इस बात का एक जीता जागता एग्जाम्पल है कि एक नशे का लत आदमी को क्या से क्या बना देता है। दरअसल इस कहानी की शुरुआत होती है बिहार के मुजफ्फरपुर ज़िले से। बिहार के मुजफ्फरपुर ज़िले में एक थाना है, अहियापुर थाना, और इस कहानी की शुरुआत होती है उनतीस अप्रैल साल दो हज़ार तेईस से। उनतीस अप्रैल साल दो हज़ार तेईस, पूरा थाना एकदम नॉर्मल, सारी चीज़ें एकदम नॉर्मल, ना कोई बड़ी घटना हुई ना ही कोई बड़ी चीज़ हुई। तो पुलिस वाले भी एकदम चैन की सांस लेते हैं। लेने के बाद उनतीस तारीख को सोते हैं। अट्ठाईस तारीख को सोने के बाद सुबह सुबह उठते हैं और जैसे ही उठते हैं फ़ौरन एक फ़ोन पुलिस थाने में आता है। अब फ़ोन आता है, फ़ोन करने वाला शख्स कहता है कि मैं एक पेशे से डॉक्टर हूँ, मेरी एक बिल्डिंग बन रही थी और वहीं पे मैंने एक सिक्योरिटी गार्ड रखा हुआ था, और यहाँ पे अचानक से क्या हुआ कि सुबह आके देखता हूँ कि जो मेरा सिक्योरिटी गार्ड था उसकी किसी ने हत्या कर दी है। अब पुलिस वाले जैसे ही बात सुनते हैं तो फिर भागे भागे पहुँचते हैं क्राइम सीन पे। पहुँचने के बाद फिर पता करते हैं कि ये सिक्योरिटी गार्ड कौन था। अब देखने में लग रहा था कि इस गार्ड की किसी से कोई दुश्मनी रही होगी, कोई आया होगा, बदला ले लिया होगा। इसीलिए पुलिस वाले इस मरने वाले शख्स के बारे में पता करते हैं। तो जब डिटेल खंगाली जाती है कि मरने वाला कौन है, तो पता चलता है कि इस मरने वाले इंसान का नाम है सुरेश पासवान, उम्र लगभग पचास साल। अब जैसे ये बात पता चली तो फौरन सुरेश के घर वालों को इत्तला की जाती है, इधर बॉडी पोस्टमार्टम के लिए भेज दी जाती है। अब पुलिस वालों को उम्मीद थी कि ये जो मामला है किसी दुश्मनी का होगा या फिर कोई आपसी रंजिश रही होगी, सुरेश पासवान यहाँ आया होगा ड्यूटी देने, कोई यहाँ का रहा होगा, किसी से कोई रंजिश रही होगी, अपना मार दिया होगा। मामला एकदम ओपन एंड शट है।
पुलिस वाले इस मामले को एकदम एक तरह से नॉर्मल मर्डर के रूप में देखते हैं, साथ ही पता करते हैं कि किसी से कोई दुश्मनी तो नहीं थी। इधर जो सुरेश पासवान का बेटा था संजीव, वो पहुंचता है। पहुंचने के बाद एफ I R दर्ज करवाता है कि मेरे पिता की किसी ने हत्या कर दी, जो कि एक औपचारिक कानूनी प्रक्रिया थी। अब जांच पड़ताल शुरू हुई, पुलिस वाले भी छानबीन कर रहे हैं। छानबीन करने के दौरान जैसे तैसे अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी नहीं आई थी, कोई डिटेल भी क्लियर नहीं हुई थी। उनतीस तारीख बीत जाती है। उनतीस तारीख बीती, तीस तारीख की सुबह हुई और तीस तारीख अभी पुलिस वाले इस मामले की जांच पड़ताल कर ही रहे थे कि अचानक से फिर एक फ़ोन आता है। फिर एक फ़ोन आया और ये फ़ोन था, एक जगह है इसी अहियापुर थाने में, कोल्हुआ बजरंग बिहार, कोल्हुआ बजरंग बिहार एक इलाका है, वहीं से दोबारा फ़ोन आता है। फ़ोन करने वाला शख्स फिर बताता है कि साहब मेरे दुकान के सामने एक सिक्योरिटी गार्ड रहता था, अचानक से उसकी किसी ने हत्या कर दी, सुबह सुबह आके देखता हूं तो उसकी लाश पड़ी हुई है। एक दिन पहले एक दूसरे सिक्योरिटी गार्ड की हत्या, एक दिन बाद एक दूसरे सिक्योरिटी गार्ड की हत्या। अब पुलिस वालों को लगा कि ये मामला कुछ और है। पुलिस वाले भाग के उस क्राइम सीन पे पहुंचते हैं, पहले से ज़्यादा मुस्तैदी भी दिखाते हैं। पहुंचने के बाद जांच पड़ताल शुरू करते हैं और सबसे पहले पता करते हैं कि ये मरने वाला शख्स कौन है। जब इसके बारे में पता करते हैं तो पता चलता है कि जो मरने वाला है इसका नाम है मुस्तफ़ा अंसारी। मुस्तफ़ा अंसारी है और इसकी उम्र लगभग पैंतीस साल। और सबसे हैरान करने वाली चीज़ थी, ये जो मरने वाला शख्स था ये दूसरे ज़िले चंपारण का था और यहाँ पे आके बस ड्यूटी और नौकरी की तलाश में आया था। अब इस मुस्तफ़ा अंसारी के घर पे भी इत्तला कर दी गई। इत्तला करने के बाद अब पुलिस वाले इससे पूछताछ इसके घर वालों से शुरू करते हैं, जांच पड़ताल शुरू करते हैं। साथ ही यहाँ तक पुलिस वालों को लग रहा था कि हो सकता है कि इन दोनों में, दोनों सिक्योरिटी गार्ड यानी जो पहला मरा सुरेश पासवान और दूसरा जो था मुस्तफ़ा अंसारी, इन दोनों में कोई कॉमन कनेक्शन रहा होगा, कॉमन कनेक्शन था और कोई आपसी वाद विवाद रहा होगा, कोई आया होगा, इन दोनों का कत्ल कर दिया होगा, क्योंकि कत्ल का जो पैटर्न था वो दोनों का सेम था। अब पुलिस वाले सबसे पहले पता करते हैं कि इन दोनों में क्या लिंक है। तो जब इस बारे में पता करते हैं तो पता चलता है कि जो सुरेश पासवान है वो तो बगल के थाने का रहने वाला है, लेकिन ये जो मुस्तफ़ा अंसारी है ये चंपारण ज़िले का है। तो जगह के हिसाब से तो इन दोनों में कोई लिंक नहीं। अब परिवार वालों से पूछते हैं कि क्या इन दोनों में कोई आपसी संबंध था, तो दोनों परिवार वाले एक दूसरे को पहचाने तक से इनकार करते हैं कि साहब ना तो सुरेश को जानते हैं, मुस्तफ़ा के परिवार वाले ये बोलते हैं, और सुरेश के परिवार वाले बोलते हैं कि साहब हम मुस्तफ़ा को नहीं जानते। अब पुलिस वालों को लगा कि ये क्या मुसीबत है, एक तो दोनों का पैटर्न सेम, दोनों के साथ सेम चीज़ें हुई, दोनों रात में सिक्योरिटी गार्ड से ड्यूटी करने आए, दोनों को किसने मारा किसी ने देखा तक नहीं, मारने का तरीका भी सेम है और दोनों ही परिवार को किसी पे डाउट तक नहीं, तो कोई लिंक भी नहीं है और सारी चीज़ें आपस में जुड़ भी रही हैं, तो आखिर ये माजरा क्या है। अब पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहते हैं। इसी बीच पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ जाती है और दोनों की पोस्टमार्टम जो रिपोर्ट थी निन्यानवे परसेंट सेम थी, यानी जो कत्ल करने का तरीका था वो दोनों का सेम था। दोनों के सर पे किसी भारी चीज़ से वार किया गया था, दोनों के साथ मारपीट की गई थी, दोनों को किसी भारी वस्तु से, यानी चाहे वो लोहे की राड हो या फिर कोई भारी डंडा हो, उससे पीटा गया था और दोनों को ही सेम टाइम में सेम स्पैम पे मारा गया। अब पुलिस वाले जैसे ही एक दिन के अंदर यानी उनतीस और तीस के बीच दो कत्ल का ये वाकया देखते हैं तो एक तरह से अब लोगों तक ये बात भी पहुंची। अब लोगों तक बात पहुंची तो लोगों में एक तरह से दहशत कि अब कौन बाहर निकले, अगला नंबर किसका हो, क्योंकि एक दिन के अंदर लगातार दो सिक्योरिटी गार्ड की इस तरह से हत्या। अच्छा, ऐसा भी नहीं था कि दोनों बहुत बुजुर्ग थे कि दोनों को कोई भी आया ऐरा गैरा मार के चला गया। दोनों देखने में भी हट्टे कट्टे थे, एक की उम्र पचास साल, दूसरा अभी पैंतीस साल का, तो फिर यहाँ से भी ऐसा नहीं था कि दोनों कमज़ोर थे। इसके बाद फिर ये पता किया जाने लगा कि कहीं नशा वगैरह तो नहीं किए थे कि कोई आया हो नशे में लोगों को शिकार बना दिया हो, तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कुछ नशे की भी चीज़ें नहीं मिली। अब पुलिस वाले जब उनको कोई जवाब मिल नहीं रहा था, इधर दो दिन के अंदर दो कत्ल भी हो चुके थे, तो पुलिस वाले फिर एक प्लान बनाते हैं। प्लान बनाने के साथ साथ उनको लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं। अच्छा, कुछ टाइम पहले आप लोगों को याद भी होगा, मैंने भी ये कहानी सुनाई है, सागर का serial killer, वो भी ऐसे ही सिक्योरिटी गार्ड्स को टारगेट करता था, सेम तरीके से मारता था। जब पकड़ा गया तो फिर उसने बताया कि वो तो रॉकी भाई बनना चाह रहा था। तो पुलिस वाले थे, उनको भी लगा कि कहीं ऐसा ही कोई सिर फिरा तो नहीं, इसीलिए पुलिस वाले अब सादी वर्दियों में उस अहियापुर थाने के आसपास जितने भी लोग ड्यूटी करते थे उनके आसपास ऐसे ही दबिश बनाए रखते थे, बीच बीच में गश्त लगाते थे। कुछ लोग ऐसे ही बन ठन के खड़े हो गए थे कि कोई आए हम पे हमला करे तो हम पकड़ लेंगे। जांच पड़ताल सारी चीज़ें शुरू हो रही थी। उसके बाद देखते देखते तीन चार पाँच दिन और गुजरे, छः तारीख आ जाती है। छः तारीख को भी पुलिस वाले बड़ी मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी कर ही रहे थे। किसी बीच सात तारीख की सुबह एक तीसरा फ़ोन आ जाता है। तीसरा फ़ोन एक जगह है अमाची ग्राम, तीसरा फ़ोन इस अमाची ग्राम से आता है और पता चलता है कि एक शंकर कुमार नाम का शख्स है, इसको भी किसी ने सेम तरीके से मार दिया है। उनतीस तारीख को पहली घटना हुई, तीस तारीख को दूसरी और सात मई को तीसरी घटना, यानी कायदे से जोड़ें तो आठ नौ दिन में लगभग तीन कत्ल हो चुके थे।
अब पुलिस वाले जैसे ही तीसरे कत्ल के बारे में सुनते हैं तो एक तरह से पुलिस वाले बदहवास हो जाते हैं। लोगों के अंदर डर भी बढ़ता जा रहा था, मीडिया का भी प्रेशर, आसपास के लोगों का भी दबाव, ना कोई सबूत, ना कोई सुराग, ना मारने का कोई मोटिव, ना ही कोई और चीज़। पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहते हैं, छानबीन करते रहते हैं। इधर जब तीसरा कत्ल हो गया तो वहाँ के जो एस पी साहब थे उनको लग गया था कि ये जो मामला है ये कोई नॉर्मल मामला नहीं है, ये मामला किसी बड़े सिरफिरे का काम है या फिर कोई बड़ी गैंग है। लेकिन अब दिक्कत ये थी कि ये सारे लोग तो बड़े गरीब तबके के लोग थे, ऐसा नहीं था कि कोई बहुत ज़मीनी विवाद या फिर रंजिश रही हो, इनको लूट लिया गया हो। फिर भी पुलिस वाले अपने तरीके से जांच करते रहते हैं और इसी बीच एस पी साहब निर्देश देते हैं कि जितने भी मरने वालों के परिवार वाले हैं उनको आप बुलाइए और सारे लोगों से एक एक डिटेल लीजिए कि आपके जो घर के सदस्य थे जिनकी इस तरह से हत्या हुई है उनकी जेब में कितने रुपए होते थे, क्या चीज़ें गायब हैं, क्या क्या उनका हुलिया होता था, क्या क्या चीज़ें उसमें परिवर्तन हुई हैं, यानी मरने से पहले आदमी कैसा था, उसके पास क्या चीज़ें थीं और मरने के बाद आदमी के पास क्या चीज़ें बची। इन चीज़ों की एक तरह से तुलना होगी तभी जाके ये मामला कुछ सुलझेगा। अब तीनों परिवार के लोग आते हैं और तीनों परिवार के लोग एक चीज़ फ़ौरन क्लेम करते हैं। अच्छा, इधर आदमी के घर का कोई गया था तो घर वाले एक तरह से तीन चार दिन तो ध्यान भी नहीं देते कि क्या चीज़ें मरने वाले के साथ मिली, क्या चीज़ें नहीं मिली। लेकिन अब पाँच छः दिन बाद घर वाले भी थोड़ा बहुत अपने आप को संभालते हैं। उसके बाद जब पूछताछ होती है तो बताते हैं कि कुछ पैसे इन लोगों की जेब में होते थे, साथ ही एक मोबाइल फ़ोन ये तीनों लोग रखते थे और मोबाइल फ़ोन जो है वो गायब है। अब पैसे से तो किसी आदमी को पकड़ना मुश्किल था, लेकिन अब मोबाइल फ़ोन एक ऐसी चीज़ है जिसको सर्विलांस पे लगाया जा सकता था। पुलिस वाले फ़ौरन इन तीनों लोगों की मोबाइल फ़ोन को सर्विलांस पे लगाते हैं। लगाने के बाद इस उम्मीद में घूमते रहते हैं कि अब जल्दी से जो होगा वो सर्विलांस पे लगा है, उसके बाद मोबाइल ऑन करेगा, उसके बाद हम पकड़ लेंगे। पुलिस वाले इधर अपनी दबिश भी बना रहे हैं, लेकिन इसी बीच एक चौथा शख्स जिसका नाम था दुलारे, सात तारीख से दो तीन दिन के अंदर ही इस दुलारे के स्तर पे भी किसी ने रात को तेज़ से कुछ वार किया था। दुलारे की किस्मत अच्छी थी, दुलारे की सारी चीज़ें तो गायब हो गई थी, लेकिन ये जान से नहीं गया, यानी ये हॉस्पिटल जाता है और किस्मत अच्छी होने की वजह से बचा लिया जाता है। अब एक दो दिन तक तो ये कुछ बताने की हालत में नहीं था, इसके ऊपर इतना बुरा हमला हुआ था। लेकिन अब दो तीन दिनों बाद जब थोड़ा बहुत ये ठीक होता है तो बताता है कि मैंने शक्ल तो नहीं देखी, अचानक से मेरे सर पे डंडा लगा। जब तक मैं कुछ समझ पाता तब तक मैं महसूस करता हूँ कि मेरी जेबों से कोई चीज़ निकाली जा रही है। उसके बाद जब मुझे होश आया तो मैं हॉस्पिटल में ही था।
अब जैसे ही ये चीज़ें निकल के सामने आई और दुलारे का जो ये बयान था इस केस में अब एक तरह से एक टर्न देने वाला था। जो एस पी साहब थे, जो पुलिस वाले थे, उनको फ़ौरन लग गया कि ये जो मामला है ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, ये लूटपाट का ही मामला है। कोई या तो गैंग है या तो कोई अकेला है जो लूटपाट कर रहा है इस उम्मीद में कि अब मार ही देते हैं उसके बाद लूटते हैं। लिहाजा पुलिस वाले इन चारों फ़ोन को सर्विलांस पे भी लगा देते हैं। साथ ही अब लगभग सैकड़ों पुलिस वाले आसपास के सुनसान इलाकों में, आसपास के लोकल क्षेत्रों में रात को ऐसे घूमते रहते हैं। कुछ लोग सिक्योरिटी गार्ड बन बन के खड़े हो गए थे। ये मामला इतना बड़ा था कि कहते हैं कि कई लोग ऐसे थे जो रात को जिनकी ड्यूटी कहीं होती थी वो जाते तक नहीं थे। उनका ये मानना था कि जान रहेगी तो नौकरी बहुत मिल जाएगी, यानी सर सलामत तो पगड़ी हज़ार। जैसा दहशत सागर में उस serial killer ने मचाया था, सेम वैसी ही दहशत इस समय मुजफ्फरपुर के उस थाने में, यानी उस इलाके में जो अहियापुर थाना था, उसके इलाके में मची हुई थी। पुलिस वाले दबिश बनाए रखते हैं, पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहते हैं। इधर नंबर भी सर्विलांस पे लगा हुआ था। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। लोगों के बीच जो बेचैनी थी वो भी बढ़ती जा रही थी, चूँकि तीन कत्ल हो चुके थे, चौथा भी होते होते बचा था। पुलिस वालों के हाथ खाली थे, ना कोई मकसद था, ना ही किसी पे कोई डाउट था। पुलिस वाले भी एक तरह से अपना मुंह छुपा रहे थे मीडिया वालों के आगे से। लेकिन इसी बीच पुलिस वालों की जो किस्मत थी वो अचानक से चमक जाती है। दरअसल एक फ़ोन जो दुलारे का गायब हुआ था, जिसके ऊपर हमला हुआ था, उस फ़ोन में किसी ने सिम डाल के फ़ोन को ऑन किया। अब जैसे ही सिम डाल के फ़ोन ऑन हुआ तो फ़ौरन उसकी लोकेशन निकाली गई, और जैसे ही लोकेशन निकाली गई तो लोकेशन एक दीपक नाम के इंसान की निकली। अब जैसे ही दीपक की लोकेशन निकली तो पुलिस वालों को लगा कि बस मामला सॉल्व, अब दीपक ही है कातिल, इस तक पहुंचते हैं, मामला सुलझाते हैं। पुलिस की टीम फौरन भाग के दीपक तक गई। लेकिन जैसे दीपक तक गई तो दीपक ने तो कुछ ऐसा बताया जिसे सुनने के बाद पुलिस वालों की जो कहानी थी फिर से वहीं की वहीं रह गई। दरअसल दीपक बताता है कि ये जो फ़ोन है, ये फ़ोन मैंने किसी से ख़रीदा है। उसने बताया कि ये चोरी का फ़ोन है और वो कौन था मुझे एग्जैक्टली याद नहीं। अब जैसे ही दीपक ने यह बयान दिया तो फिर मामला वहीं से शुरू वहीं ख़त्म। इसके बाद फिर दूसरा फ़ोन किस्मत से ऑन हुआ, ये किसी संजय के पास था। इसके बाद तीसरा फ़ोन ऑन हुआ, ये किसी गुड्डू के पास था। पुलिस वाले इन तीनों लोगों से पूछताछ करते हैं, लेकिन तीनों का वही जवाब कि हमें ज़्यादा पता नहीं कौन था कैसा था। लेकिन इसी बीच एक चौथा फ़ोन ऑन होता है और ये चौथा फ़ोन ऑन होता है पैगंबरपुर चौक पे। पैगंबरपुर इसी अहियापुर थाना में एक गांव है, और जैसे ही इस चौक पे ऑन हुआ, पुलिस वाले फ़ौरन जाते हैं तो देखते हैं कि एक महिला है जिसका नाम है खुशबू देवी और ये फ़ोन इसी महिला के पास है। पुलिस वाले फ़ौरन इस महिला को उठाते हैं, पूछताछ करते हैं। पूछताछ के दौरान इस महिला ने कहा, हाँ, जिस शख्स ने ये फ़ोन मुझे दिया था मैं उसको जानती हूँ, यही चाय की दुकान पे अक्सर आता है। आने के बाद उसने एक दिन मुझसे कहा कि मेरे पास कई फ़ोन हैं, तुमको लेना हो तो बताओ, और अगर बिचवा सकती हो तो तुम वो भी बताओ। तो मेरे ही थ्रू फ़ोन भी शायद बेचा गया है और मेरे ही द्वारा ये फ़ोन ख़रीदा गया है। तो पुलिस वाले पूछते हैं कि वो कौन था? तो फिर खुशबू बताती है कि वो इसी पैगंबरपुर गांव का रहने वाला शिवचंद्र पासवान है। पुलिस वाले अब एक नाम पा चुके थे जिसने फ़ोन बेचा था। पुलिस वाले फ़ौरन इस शिवचंद्र पासवान उर्फ भाला, इसको एक तरह से घेराबंदी करते हैं। घेराबंदी करने के बाद इसको उठाते हैं, थाने लाते हैं। लाने के बाद चूंकि पुलिस वाले इस मामले की इस तरह से रीझ चुके थे कि ज़्यादा मान मनौवल भी नहीं करते, अपना पुलिसिया अंदाज फ़ौरन अपनाते हैं। और फ़ौरन ये जो शिवचंद्र पासवान उर्फ भाला था, ये टूटता है और तोते की तरह बोलता है और तोते की तरह बोलते हुए कहता है कि हाँ साहब, ये सारी कत्ल, ये जितनी भी हिंसा हुई है, इन सब के पीछे जिम्मेदार मैं ही हूँ। अब जब ये बात पूछी जाती है कि तुमने आखिर किया तो क्यों किया, तो इसके पीछे फिर शिवचंद्र पासवान ने अपनी कहानी सुनाई और ये कहानी शायद आज के टाइम में हर गांव की कहानी हो चुकी है। दरअसल शिवचंद्र पासवान जो था, एक लकड़ी की दुकान पे काम करता था, यानी कारपेंटर का शॉप था, उस पर एक काम करता। हाथ भी इसका अच्छा खासा था, सधा हुआ हाथ था, अच्छी खासी चीज़ें बना देता था। अब पैसे भी इसके पास अच्छे खासे आने लगे, इसकी शादी भी हो गई, घर में माँ थी, इसकी पत्नी थी और ये था। अब सारी चीज़ें ठीक ठाक चलती रही, लेकिन इसी बीच इसको अचानक से नशे की कहीं से लत लग जाती है। शुरुआत में खैनी वगैरह खाता, उसके बाद फिर देखते देखते ये गांजे पे शिफ्ट हुआ। गांजा पीते पीते फिर अचानक से इसको स्मैक, जो कि शायद बहुत गंदा नशा है, मैंने देखा भी है इस नशे के पीड़ित एक व्यक्ति को, मेरे ही गांव का मामला था कि उस महिला ने, जो पीड़ित था उसकी माँ थी, वो बेचारी खुद ही पहले तो अपने बेटे को चारपाई से बांधती है कि मेरा बेटा नशा ना करे, लेकिन जब उसके बेटे को तलब लगी और बेटा उस नशे की वजह से तड़पने लगा, तो माँ बेचारी इस कदर मजबूर हो जाती है अपने बेटे की चीख पुकार और तड़प देख के कि खुद ही कुछ लोगों को पैसे दे के भेजती है कि जाओ और स्मैक ला के दो। उसके बाद वो जो नशा वाला आदमी था उसने फिर बताया कि कहाँ मिलता है, उसके बाद वो लोग गए। बहरहाल ये आठ से नौ साल पहले की घटना है और उनकी मौत भी हो चुकी है इसी वजह से।
तो फिर शिवचंद्र पासवान को जब नशे की लत लगती है तो शुरुआत में तो पैसे मिलते थे, उससे वो नशा कर लेता था। लेकिन जब ये नशा करके काम पे जाने लगा तो फिर जो मालिक थे उनको भी गुस्सा लगा कि आता है नशे में, काम वाम करता नहीं। तो मालिक जो थे इसके, उन्होंने इसको काम से निकाल दिया। अब ये काम से निकाल दिया गया तो कोई इनकम का सोर्स नहीं, नशा इसको करना ही था। और इसने खुद अपने मुंह से कबूला कि एक हज़ार रुपये इसको चाहिए थे नशे के लिए रोज़ के रोज़। तो शुरुआत में तो जो कुछ पूंजी थी इसके पास उसने उससे नशा किया। उसके बाद फिर ये घर की चीज़ें बेचने लगा। अच्छा, जब ये घर की चीज़ें बेचने लगा तो घर वाले गुस्सा होने लगे, खासकर माँ और बीवी। तो अचानक से इसका गुस्सा एक दिन इस तरह फूटता है अपने घर वालों पे कि अपनी माँ को इसने इस तरह से पीटा कि माँ बेचारी घर छोड़ के भाग जाती है। अब माँ घर छोड़ के भाग चुकी थी, पत्नी अभी भी घर पे थी। ये पत्नी के गहने वगैरह भी बेचने लगा। तो थोड़े टाइम तक तो पत्नी ने भी बर्दाश्त किया, लेकिन आए दिन जब ये पत्नी को भी मारने पीटने लगा तो पत्नी भी जो कुछ चीज़ें उससे हो पाई वो सारी चीज़ें लेती है और लेने के बाद घर छोड़ के चली जाती है। अब घर पे ये अकेला, तो पूरे घर का मालिक भी था, तो जो चीज़ें ये बेच सकता था उन सारी चीज़ों को ये बेचने लगा और नशे की लत को लगातार बढ़ाता गया। लेकिन जब ये सारी चीज़ें बेच चुका था और नशे की लत इसकी ख़त्म नहीं हुई तो फिर क्या करे, तो फिर ये चोरी करना शुरू करता है। चोरी करता है, इधर उधर लोगों को लूटता, लेकिन इसको एक डर भी सताने लगा कि कहीं अगर मैं पकड़ा गया तो मैं जेल चला जाऊंगा, और अगर गलती से भी जेल गया तो वहाँ मुझे स्मैक मिलेगा नहीं, और स्मैक नहीं मिलेगा तो फिर मैं जीऊँगा कैसे। इसीलिए अब जिसके सामान को चुराना है और जिसके सामान को लूटना है उसको मार देना है। यानी अगर वो जिंदा रहेगा तो फिर वो पकड़ लेगा या पहचान लेगा और मैं फंस जाऊंगा। इसीलिए फिर ये निकलता है शिकार की तलाश में। ये दिन भर बाकायदा रेकी करता है। अट्ठाईस तारीख को अट्ठाईस तारीख को रेकी करने के बाद रात को दो बजे फिर से एक कुदाल और डंडे और लोहे के रॉड को लेके निकलता है और उन्हीं में से एक सामान से ये सुरेश पासवान के सर पे पीछे से वार करता है और उसके जेब से पैसे, मोबाइल जो चीज़ें थी वो लूट के नौ दो ग्यारह। पुलिस वाले जांच पड़ताल करते ही रहते हैं। इसी बीच ये दूसरा शिकार चुनता है मुस्तफ़ा अंसारी को, चूँकि वो भी अकेला ड्यूटी दे रहा था। उसके भी पीछे से ये वार करता है। वार करने के बाद उसको भी मौत के घाट उतारता है, उसके भी मोबाइल वगैरह को लूट के नौ दो ग्यारह। तीसरा शिकार ये करता है शंकर कुमार को, चूँकि वो भी बेचारा अकेले ड्यूटी दे रहा था। और चौथा शिकार इसका होता है दुलारे, लेकिन उसकी किस्मत अच्छी थी कि वो बच जाता है। तो आठ दिन के अंदर इसने तीन कत्ल कर दिए और ये पकड़ा ना जाता तो लगभग लगभग हर तीसरे दिन एक कत्ल करता, क्योंकि इसका प्लान ही था कि मुझे किसी को जिंदा छोड़ना ही नहीं है। और जाहिर सी बात है हर दूसरे तीसरे दिन ये लूट करता ज़रूर, किसी को लूटता, क्योंकि इसको तलब लगती, हज़ार रुपये इसको चाहिए थे, तो हज़ार रुपये के लिए ये कत्ल करता ही रहता और ये सिलसिला लगातार चलता। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी, और इस कहानी से ज़्यादा कुछ कहना तो गलत होगा, आप लोग खुद ही समझदार हैं। लेकिन एक छोटी सी चीज़, इसमें की एक पुड़िया बामुश्किल इतनी बड़ी होती होगी, लेकिन इतनी सी पुड़िया ने आप सोच के देखिए कि किस तरह का तांडव मचा के रखा कि एक अच्छा भला आदमी इस तरह से कातिल छोड़िए serial killer बन गया। तो इसीलिए कहा जाता है कि नशे से दूर रहना चाहिए। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आते हैं कल के सवाल पे, और कल का मेरा सवाल था कि कौन सी ऐसी वस्तु है जिस पे कलाकार चित्रकारी भी करते हैं और उसी के उपयोग से स्कूल के जूते भी बनाए जाते हैं। यानी कि ऐसी चीज़ जिस पे कलाकार चित्रकारी भी कर ले और उसी से फिर जूते भी बना दिए जाएं। तो मैंने चार ऑप्शन भी दिए थे। पहला था कागज़, दूसरा था कैनवस, तीसरा था रेशम और चौथा था सीमेंट। तो जो सही जवाब है वो है कैनवस। और इस सवाल का जो सही जवाब दिया है वो है रुमान किचन जी हैं, राजेश आमले जी हैं, राजेश सौ जी हैं और जो थॉमस जी हैं, के के ठाकुर जी हैं, जट जी हैं, इनका पूरा नाम मैं समझ ही नहीं पाया कि क्या है, और नितेश नायक जी हैं, ईश्वर गुप्ता जी हैं, आरती जी हैं, दादा राव जी हैं, अवंती होरू जी हैं, लड्डू यादव जी हैं, हरीश मोहन जी हैं और संजय वर्मा जी हैं, अरविंद यादव जी हैं, पवन कुमार जी हैं, डी रोहेला जी हैं और खाने दिल जी हैं और अनिल शर्मा जी हैं, विजेंद्र सिंह जी हैं, प्रकाश कादू जी हैं और नज़ीरा और सुरेश पटेल और शहजाद सहजेब खातून जी हैं और मुकेश हैं, नीलम हैं, अनीता हैं और खुबैब खान। खुबैब खान जी का कल कहना था कि उन्होंने सही जवाब दिया था, लेकिन मैंने नाम नहीं लिया। तो अक्सर ऐसा हो जाता है कि कई कई ऐसे comment होते हैं जो फिल्टर आउट हो जाते हैं। अब जैसे आज ही शायद कम से कम पाँच से छः लोगों का नाम छूटा ही होगा, लेकिन वो मेरी गलती नहीं है। यूट्यूब अपना उसका एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, अपने हिसाब से स्पैम समझ लेता है, कुछ भी समझ लेता है, फिल्टर आउट कर देता है, तो फिर वो चीज़ें मुझ तक नहीं पहुंचती। तो जिन भी लोगों ने सही जवाब दिया उन सभी को दिल से शुभकामनाएं, क्योंकि ये सवाल बहुत ही ऐसा नहीं है किसी जनरल नॉलेज से है, ये सवाल अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म पे पूछे जा चुके हैं जो सवाल मैं आपसे पूछता हूँ। और आज का सवाल है कि क्रिकेट में, चूँकि कल मैच था अच्छा खासा I P L आप लोगों ने देखा होगा, लास्ट तक लग ही रहा था कि क्या होगा क्या होगा, और लास्ट के दो बॉल पे तो मैंने लैपटॉप भी बंद ही कर दिया था कि क्या ही देखूं, लेकिन फिर अचानक से शोर सुनाई दिया तो लगा कि कुछ तो हुआ है, और फिर देखा तो सी एस के जीत गई। तो आज का सवाल भी क्रिकेट से ही है और आपसे क्वेश्चन है कि अगर क्रिकेट टीम में एक बैटिंग टीम है, एक बॉलिंग टीम है, बैटिंग टीम में जो थर्ड नंबर का बैटमैन होगा, बैट्समैन जैसे पहला नंबर है, दूसरे पे जाएंगे, तीसरे पे जाएंगे, चौथे पे, जो तो तीसरे नंबर का बैटमैन होगा वो कितनी विकेट गिरने के बाद आएगा। अब आप चाहें तो ऑप्शन दे दो, लेकिन इस क्वेश्चन में ऑप्शन की कोई आवश्यकता नहीं है। तो फिर से क्वेश्चन सुन लीजिए कि क्रिकेट में जो थर्ड नंबर का बैटमैन होगा वो कितनी विकेट गिरने के बाद आएगा। और अगर आपको इस सवाल का जवाब पता हो तो comment करके बताइएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, कल का इंतजार कीजिएगा, कल मैं आपको बताऊंगा। और ऐसी वीडियो को देखने के लिए और ऐसी ही कहानी को सुनने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।